महामारी कोरोना वायरस को लेकर जहां देश भर को जो है 21 दिनों के लिए लॉकडाउन किया गया था, लॉकडाउन का आज आठवां दिन है और जैसा कि कल हमने आपको लाइव तस्वीरों में दिखाया था किस तरीके से करनाल के उपायुक्त और पुलिस अधीक्षक द्वारा जो है करनाल के लोगों का भी धन्यवाद जरूर किया गया कि काफ़ी हद तक जो करनाल की जनता है वो इस लॉकडाउन का सपोर्ट ज़रूर कर रही है। लेकिन आज हमारे साथ एक बार फिर से करनाल के SP मौजूद हैं कुछ ज़रूरी जानकारी लोगों को देने के लिए, तो हम उनसे बातचीत करना चाहेंगे। सर, सबसे पहले तो हम ये पूछना चाहेंगे कि अभी तक करनाल में कोई भी पॉजिटिव केस कोरोना वायरस का आया है, क्योंकि लोगों को काफ़ी ज़्यादा डर ज़रूर है कि अगर कोई दिल्ली से ट्रैवल कर रहा है या किसी को क्वारंटाइन क्वारंटीन में लिया गया है तो कहीं वो पॉजिटिव ना हो, तो इसके बारे में सबसे पहले क्या कुछ जानकारी दें?
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगा कि अब तक जितने भी टेस्ट हुए हैं, आपको दिन में दो बार हम मीडिया को भी वो रिपोर्ट शेयर कर रहे हैं। कोई भी केस अभी तक पॉजिटिव कोविड नाइन्टीन का डिस्ट्रिक्ट करनाल में नहीं आया है। जहाँ तक बात है कि जिनकी ट्रैवल की हिस्ट्री है, जिनकी भी ट्रैवल की हिस्ट्री है, उन सबको क्वारंटाइन किया जाता है। क्वारंटीन हाउस को क्वारंटीन भी किया जा रहा है। यदि कोई होम क्वारंटीन नहीं मेंटेन करता या ये डाउट है कि किसी के डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आया हो लेकिन कोई सिम्टम नहीं है, तो उसे कुंजपुरा सैनिक स्कूल में क्वारंटीन किया जा रहा है। करीब 20 व्यक्ति हमारे अभी क्वारंटीन कुंजपुरा सैनिक स्कूल में है। वहाँ उनका बाकायदा मेडिकल चेकअप और उनका सारा रहने खाने की और इवन रिक्रिएशन की पूरी सुविधा है।
सर, दिल्ली निज़ामुद्दीन के मामले की अगर हम बात करें, काफ़ी अफवाहें करनाल में ज़रूर फैली। हालांकि कल भी आपने ये क्लियर ज़रूर किया कि एक ऐसे शख्स थे जो जींद की तरफ जा रहे थे और करनाल में वो रुके थे, तो उसके बारे में, पूरे मामले के बारे में क्या कुछ आप जानकारी देना चाहेंगे? उनके परिजनों में कितनों को जो है क्वारंटीन में, होम क्वारंटाइन या फिर कुंजपुरा सैनिक स्कूल में जो है रखवाया गया?
देखिए, इसके बारे में बिल्कुल स्पष्ट करना चाहूँगा कि नंबर एक तो इसमें किसी भी प्रकार की मेरी रिक्वेस्ट है अफवाह ना फैलें और कोई भी न्यूज़ ऐसी ना चले जो ऑथेंटिक ना हो। इसके संबंध में आपको SP ऑफिस से टाइमली सारी इन्फॉर्मेशन ऑथेंटिक मिलती रहेगी। इसमें आठ व्यक्ति हमारे डिस्ट्रिक्ट करनाल से संबंधित हैं जो पिछले चार महीने से दिल्ली में इस जमात में अटेंड करने गए थे। पहले वो मलेशिया गए थे, वहाँ से वो दिल्ली गए हैं, लेकिन पिछले चार महीने से वो करनाल नहीं आए। आठ के आठ व्यक्ति कल हॉस्पिटल में शिफ्ट हुए हैं, उन आठों को हमने वेरीफाई कर लिया है। इसके अलावा एक व्यक्ति ऐसा है नौवां, जो दिल्ली से इसी जमात जो निज़ामुद्दीन तबलीगी जमात अटेंड करके वापस करनाल आया था। कल उसका मेडिकल एग्जामिनेशन करा के, उसके पूरे परिवार का मेडिकल एग्जामिनेशन करवा के या जिसके वो कॉन्टैक्ट में आया है उन सभी का एग्जामिनेशन करवा के उनको कुंजपुरा क्वारंटीन सेंटर में भेजा गया है। दसवां एक ऐसा व्यक्ति है जो जींद का रहने वाला है, उसकी बेटी यहाँ मैरिड है, वो कुछ समय के लिए यहाँ आया था और उसके जो परिवार है जिसको वो मिला था उन सबको भी मेडिकल एग्जामिनेशन करवा के उनको क्वारंटीन सेंटर में भेजा गया है। इसके अलावा अभी तक कोई और सूचना वेरीफाइड नहीं है, फिर भी हम सभी सोर्सेज से इसको वेरीफाई कर रहे हैं।
सर, काफ़ी जो मजदूर भाई हैं वो भी जो है सड़कों पर निकले थे कि उन्हें अपने गांव जाना है या अपने स्टेट में जाना है, लेकिन हालांकि जैसा कि हमने भी दो दिन पहले दिखाया था कि मंगलोरा चौक पर जो है पुलिस द्वारा उन्हें बॉर्डर क्रॉस करने की अनुमति नहीं, नहीं दी गई थी, तो उन्हें शेल्टर होम्स में रखा गया था। तो उनके बारे में क्या कुछ जानकारी देना चाहेंगे लोगों को, किस तरीके से वहाँ पर जो है सभी सुविधाएं उन्हें दी जा रही हैं और कहाँ पर उन्हें स्टे करवाया गया?
देखिए, ये मैंने परसों ही स्पष्ट कर दिया था कि सारे बॉर्डर सील कर दिए गए हैं। जो माइग्रेटरी लेबरर्स हैं, इनकी जो ट्रांजिट में है, उनको यहाँ रहने की सुविधा है। परसों से आज तक करीब 800 ऐसे माइग्रेटरी लेबरर्स हैं जो यहाँ शेल्टर होम्स में रुके हुए हैं। हमारे शेल्टर्स होम जो कम्युनिटी सेंटर कंबोपुरा में और राधा स्वामी व्यास जो सत्संग भवन है वहाँ घरौंडा में और कंबोपुरा में और एक सेक्टर बत्तीस में अभी यहाँ ये रुके हुए हैं। वहाँ उनका पूरा सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन किया जा रहा है। उनकी रहने की, खाने की सुविधा बहुत अच्छे ढंग से है और ये बहुत प्रॉपरली ढंग से उनको कोई दिक्कत नहीं है। रेगुलरली हम उनको चेक भी करा रहे हैं। और मेरी दोबारा अपील है कि किसी भी व्यक्ति को बॉर्डर क्रॉस नहीं करने दिया जाएगा। जो ट्रांजिट में है उन सभी को शेल्टर होम्स में शिफ्ट किया जाएगा।
सर, जैसा कि आपने कहा कि 20 लोग जो हैं वो कुंजपुरा में सैनिक स्कूल में जो क्वारंटीन में है, तो जिन्हें होम क्वारंटीन किया गया है, अगर वो उसका पालना नहीं, पालन नहीं करते हैं तो क्या कुछ एक्शन उनके अगेंस्ट लिया जाएगा? क्योंकि कहीं ना कहीं वो बाकी लोगों के लिए भी खतरा हो सकता है अगर वो अपने आप की अपना ध्यान नहीं रखते हैं, तो उनको क्या कुछ उनके खिलाफ वो की जाएगी कार्रवाई?
देखिए, जो होम क्वारंटीन क्वारंटीन में है उनको हम रेगुलरली चेक भी करा रहे हैं और उनकी खुद की भी जिम्मेवारी बनती है। और वैसे इन्फॉर्मेशन आई जाती है कभी कोई पड़ोस वाला या कहीं ना कहीं से यदि कोई क्वारंटीन मेंटेन नहीं करता तो हम चाहे फोर्सफुली उनको कुंजपुरा जो क्वारंटीन सेंटर है वहाँ शिफ्ट करेंगे। लेकिन मेरी आपके माध्यम से यही अपील है कि कृपया क्वारंटीन मेंटेन करें और यदि कोई क्वारंटीन मेंटेन नहीं करता तो आईपीसी और जो एपिडेमिक एक्ट के सेक्शंस हैं उसके तहत केस भी दर्ज किया जा सकता है।
सर, लोगों से क्या अपील करना चाहेंगे अंत में कि अभी तक हालांकि कोई भी पॉजिटिव केस नहीं आया है, लेकिन कहीं ना कहीं लोग इसे लाइटली ना लें, तो क्या कुछ एक मैसेज देना चाहेंगे?
देखिए, इससे ये बहुत सीरियस इशू है। आप सभी अखबारों के और टीवी के माध्यम से इतने डेवलप्ड कंट्रीज़ में क्या हाल चल रहा है देख ही रहे हैं और अभी हमारा सेकंड फेज़ चल रहा है और ये आने वाले दो हफ्ते बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसकी गंभीरता को हमने समझना है और अपनी जिम्मेवारी समझते हुए सबने अपने घरों में रहना है और बहुत अति आवश्यक कोई कार्य हो तभी आपने बाहर जाना है।
तो ये आपने देखा SP सुरेंद्र सिंह भौरिया सर हमारे साथ यहाँ पर मौजूद थे और जैसा कि उन्होंने भी करनाल के सभी लोगों से अपील की, हमारी भी आप लोगों से अपील यही रहेगी, अपने घरों में ही रहिए, जब आपको बहुत ही ज़्यादा कोई ज़रूरी कार्य हो तो ही आप घरों से बाहर निकले। और अगर करनाल की हम लोग बात करें, हालांकि अभी तक कोई भी पॉजिटिव केस जो है कोरोना वायरस का नहीं आया है। जो दो संदिग्ध थे, जैसे कि सर ने बताया कि एक जो अपनी बेटी के पास यहाँ पर आधा घंटा रुके और उसके बाद जींद चले गए, और एक जो निज़ामुद्दीन से आए थे, दोनों को जो है क्वारंटीन में रखा गया है और उनके जो क्लोज्ड वंस थे, चाहे उनके फैमिली मेम्बर्स हो या वो लोग जो उनके साथ कॉन्टैक्ट में आए हों, उन्हें भी क्वारंटीन किया गया है। 20 लोग ऐसे हैं जो सैनिक स्कूल में क्वारंटीन है और उसके अलावा दस लोगों को जो है होम क्वारंटीन के लिए भी बोला गया है ताकि शहर भर में जो है एक सेफ एनवायरनमेंट बनाया जा सके, जहां जिला प्रशासन द्वारा, सरकार द्वारा पूरा प्रयास किया जा रहा है कि सेफ एनवायरनमेंट बना रहे। वही आपको भी इसमें अपना योगदान देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तो आप लोग भी अपने घरों पर ही रहिए। इस इक्कीस दिन के लॉकडाउन का जो है पालन ज़रूर कीजिए। जैसा कि सर ने बताया कि आने वाले दो हफ्ते काफ़ी ज़्यादा क्रूशियल ज़रूर हैं, तो हमें अपनी भी सेफ्टी बरकरार रखनी है, अपने परिवार वालों की भी और अपने शहर की भी। तो एक बार फिर से मैं आप लोगों से अपील यही करना चाहूँगी, जितना ज़्यादा हो सके Video को शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर ज़रूरी नहीं है तो अपने घरों से बाहर मत निकलिएगा। उर्वशी चावला, करनाल ब्रेकिंग न्यूज़, करनाल।